Everyone welcome back again बेटा। तो कहिए कैसे हो आप
सब? तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी एक्सरसाइज 10.2 10.1 क्वेश्चन नंबर टू आपने नहीं करना है। तो आते हैं डायरेक्ट 10.2 क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट आपका क्या कह रही है? Using ruler to measure the length breadth and height length breadth और हाइट निकालनी है using the help of ruler और उसके बाद इसकी क्या निकालनी है? वॉल्यूम ठीक है? बेटा हम रूलर की हेल्प नहीं लेंगे, हम डायरेक्ट यहाँ से करेंगे। देखो हम कैसे काउंट करेंगे। दिस इज़ योर ब्रेड्थ इसको क्या बोलते हैं? ब्रेड्थ इसको क्या बोलते हैं? लेंथ और ये क्या होती है आपकी हाइट तो सबसे पहले ये लिखो क्या है। हम बिना रूलर की हेल्प के, ठीक है? लेंथ फ़र्स्ट का फ़र्स्ट पार्ट हम कर रहे हैं बिना रूलर की हेल्प के। तो यहाँ से देखो ए की वैल्यू एल की वैल्यू कितनी है? दिस इज़ योर लेंथ ये आपकी लेंथ है तो काउंट करो। वन टू थ्री तो कितनी हो गई? थ्री ठीक है? उसके बाद यहाँ पे ये वाली वैल्यू किसके बेटा? बी की ब्रेड्थ की। ब्रेड्थ की वैल्यू देखो कितनी है? वन टू थ्री तो कितनी हो गई? थ्री उसके बाद हाइट हाइट काउंट करो कितनी है? वन टू थ्री तो कितनी हो गई? थ्री हमने क्या निकालनी है बेटा? वॉल्यूम वॉल्यूम हमेशा क्या होती है? Length into breadth into height it means three into three into three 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 ज़ा नाइन नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन तो twenty seven centimetre cube is your answer clear same way से हमने बी को करना है बेटा। सबसे पहले एल लिखो बी लिखो एच लिखो। एल कितना है? एल ये होता है कितना? वन टू थ्री तो कितना आ गया? थ्री थ्री यूनिट्स अगर इसकी बात करूँ तो ये कितना है? वन टू थ्री फोर और ये क्या थी? बी की वैल्यू तो कितना आ गया? फोर यूनिट्स हाइट देखो बेटा वन टू थ्री तो कितनी हो गई? थ्री यूनिट्स तो वॉल्यूम अगर निकालोगे तो वॉल्यूम क्या होती है? L into B into H three into four into three three four ज़ा ट्वेल्व ट्वेल्व थ्री ज़ा thirty six thirty six units cube cube unit cube unit लिखना बेटा यहाँ पे क्या लिखोगे? क्यूब यूनिट ठीक है, आगे आ जाओ। सेम वे से सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखोगे? एल एल की वैल्यू कितनी है? ध्यान से देखो, ये आपका L one two three three यहाँ पे ये आपका बी बी की वैल्यू कितनी है? One two three four five five ये आपकी हाइट हाइट कितनी है? वन टू थ्री तो एच की वैल्यू कितनी है? थ्री तो वॉल्यूम क्या होती है बेटा? Length into breadth into height तो कितना आ गया? ये भी यूनिट ठीक है? क्योंकि इसमें कुछ दिया नहीं हुआ, क्या मानना है? तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? डायरेक्ट यूनिट्स और इसकी इसकी जगह वैल्यू पुट कर दो three into five into three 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 ज़ा nine nine into five forty five forty five cube unit clear तो ये था आपका question number first now move over question number two question number two आपका क्या कह रहे हैं? Take five solids of your own खुद से आपने पाँच सॉलिड लेने हैं। उनकी वॉल्यूम निकालनी है लेंथ ब्रेड्थ और हाइट निकालनी है। तो आप इसको भी रहने देना, ठीक है? अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर थ्री पे।
क्वेश्चन नंबर थ्री आपका क्या कह रही है, you have to find the volume. Volume निकालने के लिए बेटा सेम ही एक ही फॉर्मूला है, क्या? Length into breadth into height. क्या करना है? Length into breadth into height. तो ध्यान से देखना बेटा, अगर इसकी वॉल्यूम निकालूंगी पहले पार्ट की, एल आपको ये गिवन है, बी आपको ये गिवन है, एच आपको ये गिवन है, तो क्या आ जाएगी देखो ध्यान से। सबसे पहले लिखेंगे थर्ड के ए पार्ट में L is equal to 15 centimetre, B is equal to 8 centimetre and H is equal to 7 centimetre. Now volume is equal to L into B into H. It means 15 into 8 into 7. 8 sevens are 56, 56 into 15. कर दो वैल्यू सोल्व। तो 56 into 15, 5 6 are 33, 5 5 are 25 and 3, 25 and 3, 28. ये आपका 1 6 are 6, 1 5 are 5, 0, 8 और 6 14, 1, 5 और 2 7 और 1 8, कितना आ गया यहाँ से 840। दोबारा से कैलकुलेशन चेक कर लो। 5 6 या 33, 5 5 या 25 एंड 3 28, 1 6 या 6, 1 5 या 5, 0 8 एंड 6 14, कैरी कर गया 1, 5 और 2 7 और 1 8, तो कितना आ गया 840 सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, बी पार्ट पे आ जाओ, सेम वे से आपने करना है। लेंथ कितना दिया हुआ है 7 सेंटीमीटर, ब्रेड्थ कितना दिया हुआ है 5 सेंटीमीटर, हाइट आपको कितने दे रखा है 2 सेंटीमीटर। तो यहाँ से क्या निकालनी है वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या होती है L into B into H, यानी कि 7 इंटू 5 इंटू 2, 5 टू ज़ा 10 और 7 इंटू 10, 7 टेन ज़ा 70 सेंटीमीटर क्यूब। क्लियर। अब आ जाओ सी पार्ट पे, सेम वे से करना है बेटा आपने। ए की लेंथ की वैल्यू कितनी है 9 मीटर, बी की वैल्यू कितनी है 11 मीटर, एच की वैल्यू कितनी है 4 मीटर। अब मेरे को क्या निकालनी है वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या होती है length into breadth into height, यानी कि 9 इंटू 11 इंटू 4, 4 नाइन ज़ा 36, 36 इंटू 11 कर दो सोल्व। 36 को 11 से मल्टीप्लाई किया 6 3, ये 6 और 3 यानी कि 6 9 3, यानी कि 396 centimetre cube is your answer. Clear. Now move to our last part of this question. Last part आपका क्या कह रहा है, ध्यान से देखना बेटा। Length is given to be 11, जो जो दिया हुआ है उसको पुट कर दो डी पार्ट में। Length is given to be 11 meter and breadth is given to be 9 meter and height is given to be 5 meter. Now we have to find the volume. Volume क्या होता है length into breadth into height. It means 11 into 9 into 5, 11 into 9 five ज़ा 45, तो 45 को 11 से मल्टीप्लाई किया 5 4 5 4, this is 5 9 4, कितना आ गया 495 मीटर क्यूब। ये आपका क्या आ गया आंसर। क्लियर। तो बेटा ये थी आपकी exercise 10.2 and how to find the volume of a cuboid. तो ये था आपका आज का कॉन्सेप्ट। मिलते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक लाइक सब्सक्राइब, लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much.